हमारे mantra ADCOM यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ट्रेनिंग, टेक्नो और ट्रेंडी वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to tutor Mantra training. इस ट्यूटोरियल में हम system, user, project and sequence setting के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, जिसके द्वारा हम edius को कस्टमाइज करते हैं और जिसके द्वारा यह निर्धारित किया जाता है कि किन-किन कंडीशन में edius के फीचर्स किस तरह बिहेवियर करेंगे। इन सभी सेटिंग्स को आपके प्रोजेक्ट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से एडजस्ट किया जाता है। इन सेटिंग्स को देखने के लिए या इसमें चेंज करने के लिए मेनू बार में सेटिंग ऑप्शन दिया गया है। इसके अंतर्गत हमारे कई सारी सेटिंग्स आपको दी गई हैं। System setting, user setting, project setting, sequence setting and change profile. इसी के अंतर्गत पूरे edius की सेटिंग्स दी गई हैं। सबसे पहले हम आपको चलते हैं सिस्टम सेटिंग के अंतर्गत। सिस्टम सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स आता है सिस्टम सेटिंग का। सिस्टम सेटिंग के अंतर्गत पांच प्रकार की सेटिंग्स मिलती हैं: application, hardware, importer and exporter, effects and input controller. Application setting के अंतर्गत क्या-क्या यूज होता है उस पर हम लोग ध्यान देंगे। एप्लीकेशन पे जब हम क्लिक करते हैं तो सबसे पहला ऑप्शन आता है प्लेबैक सेटिंग। प्लेबैक सेटिंग के अंतर्गत यह निश्चित किया जाता है कि जब हम अपने टाइमलाइन को या प्रोजेक्ट को प्लेबैक करते हैं उस समय edius किस तरीके से बिहेव करेगा। इसकी सेटिंग के अंतर्गत हम लोग यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन है stop playback at frame drop. इसका मतलब यह है कि जब हमें टाइमलाइन पे फ्रेम ड्रॉप प्राप्त हो तो ये प्लेबैक करना रोक दे। यदि हम इस पर क्लिक करके रखेंगे तो ऐसा कर देगा। सबसे पहले आपको जानकारी ये होनी चाहिए फ्रेम ड्रॉप क्या होता है। ड्रॉप फ्रेम उसी समय उत्पन्न होता है जब आपकी प्लेबैक की स्पीड और आपके सिस्टम की प्रोसेसिंग की स्पीड मैच नहीं करती है, यानी प्लेबैक की स्पीड ज़्यादा होती है और प्रोसेसिंग की स्पीड कम होती है, उस समय ड्रॉप फ्रेम उत्पन्न होता है। इसलिए इसको हम लोग अनचेक ही रखते हैं, जिससे ड्रॉप फ्रेम आने की संभावनाएं कम रहती हैं या आने पर भी ये प्लेबैक को रोकता नहीं है, इसलिए इसको हम अनचेक ही रखते हैं। दूसरा playback buffer size. Playback buffer size से यह निश्चित होता है कि प्लेबैक करते समय बफर के लिए कितनी मात्रा में मेमोरी का प्रयोग किया जा रहा है। इसमें डिफॉल्ट 128 MB होता है। आप इसको अपनी प्रोजेक्ट के साइज के हिसाब से बढ़ा सकते हैं। प्लेबैक बफर साइज में भी हमारे सामने ऑप्शन होते हैं 128 MB, 256 MB, 384 MB या 512 MB। इन चारों में से किसी का भी आप चुनाव कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट के साइज के हिसाब से। डिफॉल्ट सेटिंग के अनुसार यहाँ पर 128 MB रहता है।
इसके अलावा प्लेबैक करते समय बिफोर प्लेबैक के आप कितने फ्रेम बफर में रखना चाह रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट पाँच फ्रेम होता है। आप इसको अपनी आवश्यकता अनुसार दस फ्रेम या पंद्रह फ्रेम रख सकते हैं। अगली सेटिंग आती है हमारी कैप्चर सेटिंग। कैप्चर सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कई सारे ऑप्शंस ओपन होते हैं। इसमें सबसे पहला ऑप्शन है मार्जिन। मार्जिन का मतलब ये होता है जिस फ्रेम से, जिस टाइम कोड से आप कैप्चर करना चाहते हैं उसके पहले या उसके बाद में ट्रांजिशंस लगाने के लिए कितने सेकंड या कितने फ्रेम को आप सेव सेव के रूप में रखना चाहते हैं जिससे कि आप ट्रांजिशन लगा सकें। यहाँ पर हम लोग इसको हम लोग मार्जिन बोलते हैं। यानी जिस टाइम कोड से आप कैप्चर करेंगे उससे दो सेकंड पहले से ये कैप्चर करेगा। मार्जिन टाइम कोड के रूप में प्रदर्शित होता है। इस टाइम कोड को हम आठ डिजिट में होता है। सबसे पहला फ्रेम होता है, फिर सेकंड होता है, फिर मिनट होता है, फिर घंटे होता है। बाय डिफॉल्ट मार्जिन टू सेकंड का है, तो आप इसको हम यहीं पे टू सेकंड रखते हैं क्योंकि ये हमारे लिए पर्याप्त है। इसके अतिरिक्त हम आगे बढ़ते हैं confirm reel name setting after setting device present, यानी जब हम डिवाइस की सेटिंग सेट करते हैं उसके बाद हमारे रील नेम को ये कंफर्म करे, इसलिए हमको इस पर चेक करके रखते हैं। अगला ऑप्शन है confirm file name at capture. यदि हम इसको टिक करते हैं तो हमारे सामने दो ऑप्शन एक्टिव होते हैं, एक बिफोर कैप्चर, एक after capture. After capture by default setting set होता है। इससे क्या होता है, आफ्टर कैप्चर से जब आप किसी फाइल को कैप्चर कर लेते हैं उसके बाद वो आपसे नाम पूछता है कि इसको किस नाम से सेव किया जाए। यदि आप चाहते हैं कि आप कैप्चर करने से पहले नाम देना चाहते हैं तो इस पर आप चेक करें और यहाँ पे टिक करें, तो जब भी आप कैप्चर करने जाएंगे तो सबसे पहले आपको नाम देना पड़ेगा। लेकिन बाय डिफॉल्ट ये आफ्टर कैप्चर ही क्लिक होता है, इसलिए हम इसको और चेक करने की आवश्यकता नहीं है। अगला ऑप्शन है load to player after capture. आप चाहते हैं कि कैप्चर करने के बाद वो फाइल प्लेयर में प्ले हो तो आप इस पर चेक कर सकते हैं। अगला ऑप्शन है correct audio errors automatically. It means ये कैप्चरिंग सोर्स मीडिया में कोई ऑडियो प्रॉब्लम है तो उसको ऑटोमेटिकली करेक्ट कर सकता है। इसके अतिरिक्त यहाँ पर कई सारे ऑप्शन और हैं। Automatic detection capture events, automatically किन किन चीज़ों को वो डिटेक्ट करे, उनके सारे ऑप्शन यहाँ पर चारों ऑप्शन आपके सामने उपलब्ध हैं। इन चारों को बाय डिफॉल्ट हम लोग सेट करके रखते हैं। इसका मतलब ये है, फर्स्ट ऑप्शन है एट टाइम कोड ब्रेक। यदि आपके सोर्स मीडिया में कोई टाइम कोड ब्रेक है तो उसको डिटेक्ट करे। यदि कोई एस्पेक्ट रेशियो प्रॉब्लम आती है तो उसको चेक करे। सैंपल रेट में कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको चेक करे। रिकॉर्डेड टाइम डाटा चेंजेस, यदि कोई recorded time code data change आता है तो उसमें भी कोई कोई प्रॉब्लम है तो उसको चेक करें। अगला ऑप्शन है when an event is detected. यदि आपके सोर्स मीडिया में कोई इवेंट डिटेक्ट करता है तो आप चाहते हैं कि एवरी इवेंट अलग-अलग फाइल में सेपरेट तरीके से सेव हो, तो आप डिवाइड फाइल्स पे क्लिक करें, या ग्रुप डिवाइडेड फाइल यदि एक साथ एक टाइमलाइन पे कई सारे इवेंट को एक साथ रखना चाहते हैं तो ग्रुप वाले पे आप चेक कर सकते हैं। अगला ऑप्शन है ऐड मार्कर। ऐड मार्कर, यदि कोई आप उस फाइल में कोई मार्कर ऐड करना चाहते हैं तो आप उस पर चेक कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद लास्ट ऑप्शन है deck control after capture. Capture करने के बाद आपके डेक के साथ क्या बिहेवियर किया जाए edius के द्वारा। सिंगल कैप्चर, यदि आप एक कैप्चर करते हैं उसके बाद ये कुछ ना करे, पॉज करे या स्टॉप करे। बाय डिफॉल्ट इसमें पॉज रहता है। बैच कैप्चर, यदि आप बैच कैप्चरिंग कर रहे हैं तो उसके बाद क्या करें, ये स्टॉप करे, नथिंग कुछ ना करे या स्टॉप करे। आप अपनी प्रोजेक्ट के अनुसार कैप्चरिंग सेटिंग में परिवर्तन कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग होती है हम इसको यहीं पे रखते हैं और आगे रेंडर ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। रेंडर ऑप्शन के अंतर्गत हम कई सारे ऑप्शंस यहाँ पर उपलब्ध हैं। रेंडर ऑप्शन, रेंडर मीन्स ये होता है, इस ऑप्शन से ये पता चलता है जब हम रेंडर करें किन किन एलिमेंट्स को रेंडर प्रोसेस के अंतर्गत किया जाना है या नहीं किया जाना है। जिन जिन ऑप्शंस को यहाँ टिक करके रखेंगे रेंडर करने की प्रक्रिया में वो उन, उन ऑप्शन से संबंधित एलिमेंट या कंटेंट ही रेंडर होगा, बाकी का रेंडर नहीं होगा। इसलिए इनको अपनी आवश्यकता अनुसार आप चेक या अनचेक कर सकते हैं। जैसा कि आपको नाम से परिचित, यदि आप रेंडर प्रोसेस में फिल्टर को शामिल करना चाहते हैं तो इस पर चेक करें। ट्रांजिशन एंड क्रॉसफेड्स को शामिल करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन पे क्लिक करें। की फ्रेम ट्रांसपेरेंसी को शामिल करना है तो इस पर चेक करें, यदि नहीं करना है तो आप अनचेक कर दीजिए।